हलो मैं इंजिनियर डीपी आदो अमित परिवार यूटूब चैनल में आप सभी का हारदिक श्वागत करते हैं हम लोग पिछले दिनों सरल परिपत एलिमेंटरी सर्किट में सेलों को स्रेडि क्रम, समांतर क्रम और मिस्रित क्रम में जोड़े आज हम लोग उससे थोड़ा आगे चलेंगे और कुछ निमेरिकल्स भी करेंगे और किर्चाप का नियम पढ़ेंगे किर्चाप साहब ने दो नियम दिये थे, पहले वो नियम देख लेते हैं, वो इसी से है किर्चाप का नियम तो हम लोग देख लेते हैं किर्चाप साहब ने कहा कि जब कोई जटिल परिपत है तो उसमें कोई आवयो कितना बोल्टेज ड्रॉप करेगा या बोल्टेज लेगा या परिपत में कितनी धारा बहेगी अथवा कुल प्रतिरोध कितना होगा इन सब बातों का अध्यन करने के लिए किर्चाप साहब ने दो नियम दिये तो हम लोग देखते हैं किर्चाप स्लाब बहुत इंपॉर्टेंट है हम लोगों के प्रतियोगी परिच्छा में कई बार इससे कोश्चन पूछा गया है तो हम लोग सरल परिपात यह हम लोग का चैप्टर चल रहा है इसमें किरचाप का नियम जटिल परिपत्थों में कुल्धारा कुल्धारा कामा अवयो पर बोल्टतापात परिपत्था कुल्प्रतिरोग ग्याद करने हे थी किरचाप ने दो नियम दिये प्रत्थमनिय बहुत इंपोर्टेंट है एक लाग बार ये पूछा गया प्रस्न है आप लोग ध्यान से सुनें ये आपके आरारवी बगरा में रेलवे में ये एक लाग बार पूछा गया प्रस्न है ध्यान से देख लें किरचाप का प्रत्थमनियम खिस्से संबंदित है तो प्रत्थमनियम लिखलें आवेश सनरच्छण पर आधारी थै बहुत इंपोर्टेंट है इसको भी डरनोट करें आवेश सनरच्छण पर आधारी थै प्रत्थमनियम और नियम क्या है वो देख लें परिपत के किसी संदिबिंदु पर संदिबिंदु पर मिलने वाली समस्त धाराओं का समस्त धाराओं का बीजी योग सुनने होता है ये किर्चाप साब का पाला नियम है इसके अनुसार आप देखेंगे यदि ये संदिबिंदु है तो इस पर जितनी भी धाराओं ऐसे आ रही है या ऐसे आ रही है तो निर्गत भी होंगी माले ये ऐसे एक क्यां से निकली एक यहां से ऐसे निकल गई एक यहां से ऐसे निकल गई तो आने वाली इस संदिबिंदु पर आप देखेंगे कि सभी धाराओं का बीजी योग सुन्ने होगा अथवा आप ऐसे भी का सकते हैं अथवा आने वाली आने वाली धाराओं का योग बराबर जाने वाली धाराओं का योग आने वाली धार ऐसे भी इसी नियम को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं किर्चाप साब के अनुसार परिपत के किसी संदिबिंदु पर जितनी भी धाराओं आती हैं और वहां से जितनी धाराओं गुजरती हैं सब का बीजी योग सुन्ने होता है यानि आने वाली धाराओं को एक साथ लेंगे और जाने वाली धाराओं को एक साथ लेंगे तो ऐसे भी लिख सकते हैं आने वाली धाराओं का योग बराबर जाने वाली धाराओं का योग आप इसका मतलब यह हुआ आवेस प्रवाह की दर को धारा करते हैं अर्था जितनी धाराएं आई इसके मतलब कि जितने आवेस आए उतने ही आवेस वहां से चले भी गए, गुजर भी गए यानि जाने वाली धाराओं का यूग यानि आप यूँ भी का सकते हैं कि अर्थात जिस दर से आवेश संदी विन्दु पर आता है. इलिखाया गया संदी विन्दु पर आता है उसी दर से गुजर जाता है. द्यान से देख लें ये भी पॉइंट. ये इस तरह से धारा आने का मतलब आवेश का आना और आवेश का जाना दोनों बराबर है. इसलिए हम कहते हैं ये ही पॉइंट्स आप देखें. तो यहां से आप कहेंगे कि ये आवेश संरच्छन पर आधारित है. और बहुत पूष्टा है कि किर्चाप का प्रथम नियम किस पर आधारित है तो आवेश संरच्छन की ये पूष्ट करता है. जितना आवेश आया किसी संरच्छन पर उतने आवेश बुजर गया. और यहां से देखें अगर ये धारा आई 1 है, ये धारा आई 2 है, ये धारा आई 3 है, ये आई 4 है, ये आई 5 है, ये आई 6 है, ऐसे. तो आने वाली धाराओं का योग अर्थात हो जाएगा. अर्थात हो जाएगा I1 धन I2 धन I3 बराबर हो जाएगा I4 प्लस I5 प्लस I6 यह हो जाएगा यानि यह आपका संदी विंदु है इस संदी विंदु पर आने वाली धाराओं का योग बराबर जाने वाली धाराओं का योग आप किर्चाप के नियम को ऐसे भी का सकते हैं अथवा ऐसे भी का सकते हैं परिपत के किसी संदी विंदु पर मिलने वाली समस्त धाराओं का उतनी ही धारा गई, इसका मतलब कि जितना आवेश आया, उतना ही आवेश चला गया, अर्थात कहेंगे जिस दर से आवेश संदी बिंदु पर आता है, उसी दर से गुजर जाता है, इसलिए कहेंगे कि किर्चाप का प्रथम नियम आवेश सनरच्छन पर आधारित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अब हम लोग इनका दूसरा नियम देखते हैं, आपका दुती नियम, किसी बंद, किसी बंद, पास, इसे लूप कहेंगे, बंद, पास में, परिडामी, बिद्दुत बाहक बल, कैप्टल की, कैप्टल ही, परिपत में, लगे, आवयों, द्वारा लिये गए, बोल्टेज, कोस्ट में, बिभावपाथ, इसी को बोल्टेज ड्रॉप कहेंगे, बिभावपाथ कहेंगे, द्वारा लिये गए, बोल्टेज, के योग के बराबर होता है, द्यान से देख लें, किसी बंद, पास, या लूप या परिपत में, आप कहेंगे, परिडामी विद्दुद बाहग बल, इसी परिपत में लगे, अवयों द्वारा लिये गए, बोल्टेज के, योग के बराबर होता है, जैसे एक आपका परिपत, ये, मैं इधर परिपत बना देता हूँ, ये परिपत देखें, एक रेज़ टेंस हमने यहां लगा दिया, और इधर बैटरी से या सेल से हमने जोड़ दिया, एक रेज़ टेंस हमने यहां भी लगा दिया, एक रेज़ टेंस यहां भी लगा दिया, और एक रेज़ टेंस यहां भी लगा दिया, ऐसे, ये हमारा एक परिपत बन गया, और परिपत बंद पास हो गया, या बंद परिपत हो गया, इसका बिद्दुद बाहग बल E1 है माल लिजे, इसका E2 है, सेल है, यहां का प्रतिरोध R1 है, यहां का बोल्टेज V1 है, यहां का प्रतिरोध R2, यहां का बोल्टेज V2, यहां का माल लेते हैं R3, बोल्टेज V3, और इसे माल लेते हैं R4, और यहां का voltage V4 तो इस तरह से किर्चाप के दुतिय नियम द्वारा हो जाएगा यदि परिडामी विद्दुत बाहक बल देखें तो उनके अनुसार हो जाएगा E1 प्लस E2 बराबर हो जाएगा V1, धन V2, धन V3, धन V4 इस टाइप से हो जाएगा यहीं उन्होंने का कि किसी बंद पास में परिडामी विद्दुत बाहक बल अगर इन दोनों का परिडामी विद्दुत बाहक बल अथवा capital E है तो हम लोग लिखेंगे capital E बराबर capital E बराबर V1, धन V2, धन V3, धन V4 ऐसे लिख लेंगे यहीं उन्होंने का अब इस formula को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं E बराबर V1 के जगाँ पर हम लोग लिख सकते हैं IR1 प्लस IR2 प्लस IR3 प्लस IR4 ध्यान से देखें V1 बराबर होगा यहाँ V1 बराबर होगा क्योंकि धारा सब में एक ही बहेगी धारा आई यहाँ से माली जे चल रही है तो यह स्रेडी क्रम है सब में धारा आई ही बहेगी ऐसे अपना परिपत पूरा करेगी तो इस तरह से V1 बराबर IR1 हो जाएगा V2 बराबर यहीं धारा आई आएगी इसमें IR2 इस टाइप से हो जाएगा इस तरह से E बराबर I अगर कामन ले लिया जाए तो कोस्ट में हो जाएगा R1 धन R2 धन R3 धन R4 इस टाइप से हो जाएगा और यह हो गया स्रेडी क्रम में कुल प्रतिरोध का फार्मूला यदि परिपत का कुल प्रतिरोध कैप्टल R है तो हो गया E बराबर I गुडे R तो यह किर्चाप के दूतिय नियम का यह दूसरा रूप भी है कि कुल बिद्दुत बाहक बल यहीं है E हमारा कुल बिद्दुत बाहक बल बराबर परिपत की या लूप की कुल धारा और गुडे परिपत का कुल प्रतिरोध यह हम लोग जानते है उम के नियम के अनुसरा B बराबर I आर होता अथोब E बराबर I आर होता है चुकि यहाँ पर सेल लगे हुए है तो सेल का विद्दुत बाहक बल बोलते है तो सेल का कुल विद्दुत बाहक बल यदि कैप्टल E है तो वो अबराबर होगा कुल धारा गुडे कुल प्रतिरोध और इस तरह से देखेंगे बहुत इंपोर्टेंट है यहीं एक लाग बार ये कोस्टन पूछा गया है आपके कमटीशन में यह भी बहुत इंपोर्टेंट है एक लाग बार ये प्रस्ण पूछा जा चुका है कि किर्चाप का दुतिये नियम किस भावतिक राज सिका सनरच्छन कि पुष्ट करता है तो आप कहेंगे उरजा सनरच्छन यहीं प्रस्ण पूष्टा है कि किर्चाप का दुतिये नियम किस भावतिक राज सिक उरजा सनरच्छन तो लिख ले किर्चाप का दुतिये नियम किर्चाप का दुतिय नियं उर्जा सन्रच्छ की पुष्ट करता है यह दोनों बातें याद रखेंगे यह आपके कमटीशन में लगातार प्रस्ण पूछा जाता है पाला आवे सन्रच्छन पर आधारित है और दूसर का पुर्जा सन्रच्छन पर आधारित है पकिया किर्चाप का दुतिय नियम क्या है वहीं बोल्टेज ग्याद करना यहां से कुल प्रतिरोध ग्याद करना और कोई भी आवयो यह सब एलिमेंट यहीं आवयो एक यह आपने लगा दिया पेटा चाहे बल्ब लगा दिया तो बल्ब का यह प्रतिरोध आरवन हो गया आपने हीटर लगा दिया बल्ब का यह हीटर का प्रतिरोध आरवन हो गया आपने पंखा चला दिया तो पंखे का प्रतिरोध ऐसे जो घरों में हम लोग वाइरिंग करते हैं वो भी एक सर्किट है यह भी एक सर्किट सर्किट में यह आपका सुरोथ है इसी को हम परिपत बोलते हैं, ध्यान से सुन लें, यहीं हमारा परिपत है, इसी को अंग्रेजी में हम लोग सर्किट बोलते हैं, तो यह हमारा सर्किट है, सर्किट क्या है, जब हम सन्योजन तार से कई भी एलिमेंटों को एक साथ जोड़ देते हैं, उसमें कहीं स्विच लगा देते हैं आनाप करने के लिए और उसे एक स्रोत से जोड़ते हैं, जो स्रोत जो है उसमें सप्लाई देगा, धारा का प्रवा कराएंगे, यानि हम लोग जो है, जैसे पास्टिव इसका निगेटिव ऐसे जुड़ा हुआ, तो ये दोनों स्रेणी करम में विद्दुत बहागबल जुड़ जाता है, तो ये जैसे टॉर्च में लगाते हैं, तो आप देखें E1 और E2 जुड़ जाएंगे, तो हो जाएगा E1 धन E2, और वहीं आपने लिखा है कि परिडामी विद्दुत बहागबल तो परिडामी विद्दुत बहागबल हो गया E1 धन E2, और ये बराबर होगा प्रतेक अवयाव, तो ये हमारा अवयाव है, ये चाहे हीटर है, चाहे बल्ब है, चाहे ये पंखा है, चाहे इसी को अंगरेजी में एलिमेंट बोलेंग परिडामी विद्दुत बहागबल सभी अवयों द्वारा लिये गए बोल्टेज के योग के बराबर होता है, तो ये भीवन बोल्ट मान लिया ले रहा है, ये V2, ये V3, इसके योग के बराबर यहाँ लिख दिया गया, और कितना ये बोल्टेज ले रहा है, भीवन का मान अगर आपको ज्याद करना होगा तो यह है वेटा V1 बराबर I गुड़े R1 मैं यह कहूँ कि पाला प्रतिरोद R1 का मान बताईए तो आप या R1 कितना बोल्टेज ड्रॉप कर रहा है उसी को कहेंगे बोल्टता पात विभव पात या बोल्टता पात कहेंगे अथवा कहेंगे कितना बोल्टेज वो ले रहा है तो आप कहेंगे V1 बराबर I गुड़े R1 बोल्ट ले रहा है तो वहीं V1 के जगह पर लिख दिया गया I गुड़े R1 ऐसे ही V2 किसका है तो दूसरे वाले प्रतिरोद R2 जो है वो V2 बोल्टेज ले रहा है क्योंकि आप पढ़ें कि स्रेंडी क्रम में बोल्टेज का बटवारा हो जाता है या बोल्टेज का बिभाजन हो जाता है तो यह अपने हिसाब से जितना इसका रहिस्टेज होगा उस हिसाब से यह बोल्टेज लेगा क्योंकि आपको बताया गया है कि स्रेंडी क्रम में V1 अनुपाते V2 अनुपाते V3 बरावर होता है R1 अनुपाते R2 अनुपाते R3 ऐसे ही पावर के लिए लिखाए गया P1 अनुपाते P2 अनुपाते P3 बरावर R1 अनुपाते R2 अनुपाते R3 यह सब सारी बाते लिखाए गए इसके मतलब यह है कि सब अंस में है जिसका रहिस्टेंस ज़्यादा होगा वहीं उसी की पावर ज़्यादा होगी स्रेंडी क्र में और ऐसे जिसका रेस्टेंस ज्यादा होगा वहीं बोल्टेज भी ज्यादा लेगा तो आप लोगों को मालूम है कि जितने वाटेज कम होते जाते हैं उनका रेस्टेंस उतने ही बढ़ता जाता है 40 वाट का रेस्टेंस ज्यादा है 60 वाट वाले बल्ब का रेस्टेंस कम है और 100 वाट वाले बल्ब का रेस्टेंस और कम है 200 वाट वाले का जितने वाटेज बेटा हम लोग ज्यादा लेते जाते हैं उसका रेस्टेंस उतने कम होता जाता है तो इस तरह से अगर ये 100 वाट वाले का है, मालीजे, ये 100 वाट का बल्ब है, ये 60 वाट का बल्ब है, ये 40 वाट का बल्ब, स्रेंडी क्रम में ऐसे ही जुड़ा हुआ है, तो आप देखेंगे 40 वाट वाले का रेजिटेंज सबसे अधिक होगा, आता यहीं सबसे ज़्यादा बोल्टेज खीचेगा वी 3 का मान सबसे अधिक होगा तो स्रेनडी क्रम में क्या होता है कि जो कम वाट का होता है वो ज़्यादा बोल्टेज खीचता और वही ज़्यादा चमकता अगर 25 वाट का बल्व लगा देंगे तो 40 वाट वाला वी दहिमा तब जलेगा तीन बल्ब जुड़े हैं, एक 100 वाट का है, एक 200 वाट का है, एक 25 वाट का है, या 40 वाट का है, तो सबसे तेज कौन चमकेगा, तो 40 वाट वाला चमकेगा, सबसे ज़्यादा बोल्टेज कौन लेगा, 40 वाट वाला, सबसे ज़्यादा पावर किसकी होगी, वहीं ज़्यादा चमकना अत्वा ज्यादा पावर होना तो पावर भी 40 वाट वाले की पावर P3 कामान सबसे अधिक आएगा तो यह बात आपके समझ में आ गई होगी तो यह इसे ही आपका है नियम और अभी हम लोग जो है आपको प्रतिरोध भी बल्बों का ज्याद करना पिछले दिनों बताया गया था फिर भी मैं बता देता हूँ चलिए देखते हैं हम लोग कोस्चन देखते हैं पहला कोस्चन है बहुत इंपोर्टेंट है यह भी पूछा गया प्रस्न है 1.5 किलो वाट का हीटर 100 सेकेंड में कितनी उर्जा देगा या उर्जा लेगा तो आप लोग जानते हैं कि तेड़ किलो वाट है इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं 1.5 गुड़े 1000 वाट हो जाएगा अब किलो वाट से यह वाट बन गया तो बराबर हो जाएगा 15 के आगे 2.0 लग जाएगा यह हो जाएगा 1500 वाट बराबर हो जाएगा 1500 जूल प्रति सेकेंड हम लोग जानते हैं विटा कि वाट बराबर जूल प्रति सेकेंड होता है सकति का SI मात्रक वाट है और वाट बराबर जूल प्रति सेकेंड है तो यह प्रेस नहीं बता रहा है कि वह 1 सेकेंड में 1500 जूल कार कर रहा है यहां से देखिए द्यान से प्रेस नहीं आपका जितने वाट बताएगा जिसे 100 वाट का बल्ब है तो 100 वाट बराबर 100 जूल प्रति सेकेंड लिखेंगे, अताव वह बल्ब एक सेकेंड में 100 जूल कारे कर रहा है, वैसे 1.5 किलो वाट का है, 1 किलो वाट बराबर 1000 वाट होता है, तो इसमें गुड़ा कर दिया गया, तो 1500 वाट हो गया, 1500 वाट बराबर 1500 जूल प्रति सेकेंड यानि एक सेकेंड में 1500 जूली उर्जा देता है तो करा है 100 सेकेंड में कितना देगा तो यहां से हो गया आप लिखेंगे कि एक सेकेंड में में उर्जा देता है बराबर 1500 जूल इसलिए प्रस्ण में पूछा है कि 100 सेकेंड में 100 सेकेंड में पूर्जा देगा बराबर 1500 गुडे 100 बराबर हो जाएगा 15 के आगे 4 जीरो बराबर हो जाएगा 1 दसमलो 5 गुडे 10 के घाते 5 जू देख लें जब यहाँ पर हम दसमलो लगाएंगे यहाँ पर दसमलो लगाएंगे तो 1, 2, 3, 4, 5 5 अंक उदर है इसलिए घाते 5 हो जाएगा इतना जूल प्रती सेकेंड या 100 सेकेंड में इतना जूल कारे करेगा या इतनी जूल उर्जा देगा यही आपका आंसर होगे अगला कोस्चन है किसी परिपत में 3 एंपियर की धारा 5 मिनट तक प्रवाइद कराने पर 1300 जूल कारे करना पड़ता है तो स्रोत के बिद्दुत बाहक बल जो स्रोत है बेटा स्रोत क्या है हम लोगों का सिल है तो सिल यानि सिल का बिद्दुत बाहक बल पूछ रहा है कैप्टल ई पूछ रहा है तो हम लो जानते हैं एक हिट फार्मूला बहुत हिट फार्मूला w बराबर e q यह फार्मूला हम लोग जानते हैं यसलिए e बराबर हो जाएगा आता आप कहेंगे e बराबर यहीं है सेल का विद्दूत बहाग बल या स्रोत का विद्दूत बहाग बल ही है E बराबर W by Q और हमारे प्रस्ण में W का मान ये दिया है इतना कार होता है ये मान आपको दिया है Q का मान हम यहां से ग्याद करेंगे धारा I हम लोग जानते हैं आवेश प्रवा की धर को धारा करते हैं इस तरह से Q बराबर I T होता है तो हम लोग लिख लेते हैं Q बराबर I T Q बराबर I Gडे T यह हम लोग जानते हैं या I बराबर Q I T तो इसमें यहां से Q का मान ग्याद हो जाएगा बराबर हो जाएगा आई का मान दिया 3 MpA और गुड़े 5 मिनट समय को सेकेंड में लेते हैं तो लिखेंगे 5 गुड़े 6 1 मिनट में 6 सेकेंड होता है तो 5 मिनट में कितने सेकेंड होगे तो हम लोग गुड़ा कर देंगे तो 538 यानि 300 हो जाएगा बराबर हो जाएगा 900 900 कुलाम आ गया आवेश का मान आ गया 900 कुलाम देख लें 36, 35, 93 और 1,0 बढ़ गया तो इतना हो गया कुलाम अब हम लोग बिटा इसी में मान रख दें इस सुत्र में मान रख दें तो हमारा आंसर आ जाएगा अता लिखेंगे अता इ बराबर अता इ बराबर लिखेंगे डबलू का मान महां से उतारें 13, 50 लिख लें जूल बटे क्यूं का मान 900 तो यहां से 900 रख लें यह 0 से 0 कट गया 9 से भाग देंगे तो 9 एक आइम 9 और 9 पचे 45 1.5 यह आ गया बोल्ट यहीं आपका आंसर हो गया सेल का विद्दूत बाहग बल इ का मान या सुरोथ के विद्दूत बाहग बल इ का मान आ गया 1.5 9 से भाग देंगे 13 में एक बार भाग जाएगी 4 से सो जाएगा 9 4 13 और फिर 9 पचे 45 ऐसे हो गया अगला कोस्टन हम लोग देखते हैं एक सेल का विद्दूत बाहग बल दो बोल्ट है जब इसे 25 ओम के प्रतिरोध से जोड़ दिया जाता ये 25 ओम के प्रतिरोध से जोड़ रहा है तो ये कैप्टल आर का मान है ये सेल का विद्दूत बाहग बल capital E का मान आपके प्रस्ण में दिया है तो इलेक्टरोडों के बीच का भी वांतर ये इतना capital V का मान दिया है रह जाता है तो cell का आंतरिक प्रतिरोद ग्यांत कीजिए तो cell के आंतरिक प्रतिरोद के लिए हम लोग formula पढ़ें हैं कि इसमाल R बराबर ये ही cell का आंतरिक प्रतिरोद है बराबर होता है E माइनस V बटे I और इसी को बराबर हम लोगोंने पढ़ा है E माइनस V बटे V गुडे R जब हम लोग I को convert करेंगे ओम के नियम से तो I बराबर होता है V बटे R और I के जगह पर यहाँ पर जब V बटे R रखते हैं I के जगह पर तो यह R पलटकर उपर चला जाता formula यहीं है लेकिन ऐसे भी उसे लिखा जा सकता है तो जहाँ जैसी demand रहेगी उस type से हम formula लिख लेंगे जहाँ पर हमारा ये वाला formula सेट हो रहा है यहाँ पर ये तो इसको हम लोग लिख लेते हैं तो E माइनस V बटे V गुडे capital R तो हम लोग यहाँ पर capital R का मान दिया इस रूप में ये वाला formula तब लिखेंगे तो यहाँ से लिखेंगे सेल का आंतरिक प्रतिरोध यहीं है इसमाल R बराबर E का मान दिया दो तो यहाँ पर लिखेंगे 2 माइनस capital V का मान 1.8 दिया तो लिखेंगे 1.8 पूरे के बटे V का मान 1.8 फिर नीचे इसे कोस्ट में बंद कर दिजे और गुडे R R का मान 25 उम दिया है तो गुडे 25 ऐसे लिख लिजे बराबर 2 में से 1.8 निगलेगा तो 0.2 हो जाएगा 0.2 अपान 1.8 गुडे हो जाएगा 25 25 से 2 में गुडा करेंगे तो 50 हो जाएगा या ऐसे दोनों जगहां से 10 मलों हटा दें तो यह 18 बन जाएगा 25 दूना 50 बराबर 50 बटे 18 देखे कट रहा है 2 से कट जाएगा 2 पचीस सहम 50 दो नमा अठार तो 25 बटा 9 यह आ गया ओम यह आपके सिल का आंतरिक प्रतिरो इतना आ गया अथवा 2 दसमलों सम्थिंग आएगा ऐसे पॉइंट में अब हम लोग अगला कोस्चन देखते हैं हम लोग का कोस्चन देखें सेल का बिद्दूत बाहग बल यह पॉइंट है कल भी बताएगे थी बहुत इंपोर्टेंट है सेल का बिद्दूत बाहग बल बिभो मापी से सुद्ध प्राप्थ होता यह भी बहुत पूश्ता है कि बोल्ट मेटर से सुद्ध प्राप्थ होता या बिभो मापी यानि पोटेंशियो मेटर जिसे करते हैं उससे सुद्ध प्राप्थ होता है तो आप कहेंगे बिभो मापी से, ये भी प्रस्ण जो है, दस अजार बार पुछा जा चुका है, ये भी कि बिभो मापी का प्रतिरोध कितना माना जाता है, तो बिभो मापी या पोटेंसियो मीटर का प्रतिरोध अनंत माना जाता है, ये देखिए, अनंत माना जाता है, भर करता है, बच्चों आम लोग, सेल में क्या है कि दो इलेक्ट्रोड लगा देते हैं, एक इलेक्ट्रोड इधर और एक इलेक्ट्रोड ऐसे माली जी लगा दिया और बीच में जो है बैद्दूत अब घट भर दिया, तो आपने देखा कि राशायनी क्रिया के कारण ये धन बिभाव पर माली जी आ गया, और ये रिंड बिभाव पर आ गया, तो इस तरह से इन में एक बिद्दूत बाहग बल राशायनी क्रिया के द्वारा, यहां पर एक राशायनी क्रिया होती है, तो एक बिद्दूत बाहग बल ई उत्पन हो जाता है, जनरेट हो जाता है, वो एक जो है रिंड विभाव पर धन विभाव पर और एक रिंड विभाव पर आ जाता है तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो सेल का विद्दूत बाहकबल ई है वो इस आपके इलेक्ट्रोलाइट जो आप इसमें बैद्दूत अब घट्य भरे हैं उस पर निर्वर करेगा और जो इसमें इलेक्ट्रोड की धात उप्रियोग किये हैं उस धात उपर निर्वर करेगा अत्वा प्लेट का जो आपने धात लगा रखा है उस प्लेट पर निर्वर करेगा तो प्लेट कही है चाहिए इलेक्ट्रोड कही है दोनों बातें एक ही हैं तो इसका आंसर अब आप अपने आप दे सकते हैं कि इस तरह से सेल का विद्दुत बाहगबल जो E होता है वो उसके बैद्दुत अब घट्य पर तथा उसमें प्रयोग किये गए इलेक्ट्रोड पर निर्वर करता है तो इसका आंसर हो गया पिटा इसका आंसर आप लिखेंगे प्रयोग्त प्रयोग्त इलेक्ट्रोडों की धात उपर वो बैद्दुत अप घट्य पर वो बैद्दुत अप घट्य लिख लिजेगा पर निर्वर करता है ये इसका आंसर हो गया किसी भी सेल का विद्दुत बाहगबल E जो है वो इस इलेक्ट्रोलाइट जो उसमें प्रयोग किया गया है उस पर निर्वर करेगा तता उसमें जो इलेक्ट्रोड के रूप में धात प्रयोग की गई है कापर, जिंग, कार्बन ये सब जो भी प्रयोग किया गया उस पर निर्वर करता है अगली पॉइंट क्या किसी सेल के प्लेटों के बीच विभुवानतर भी उसके विद्दूत बाहक बल ई से अधिक हो सकता है तो आप कहेंगे हाँ हो सकता है जब सेल को चार्ज किया जा रहा हो आंसर होगा कंडिशनल पूछ रहा है कि क्या किसी सेल के प्लेटों के बीच विभुवानतर उसके विद्दूत बाहक बल ई से अधिक हो सकता है तो आपका आंसर होगा हाँ हो सकता है हाँ हो सकता है क्योंकि पिछले दिनों आपको बताया गया जब हम लोग सेल को डिस्चार्ज करते हैं जब सेल से धारा लेते हैं यह आपका सेल हो गया देखिए ध्यान से यह सेल हो गया जब इस से हम लोग बाय परिपत में धारा लेते हैं तो यहां का बोल्टेज भी और इसका ई और अंदर जो है यहां पर इसका इसमाल आर काम करने लगता और मालिजे की आई एंपियर की धारा इसमें बह रही है तब आपने पड़ा कि भी बराबर हो जाता है इ माइनस आई इंटू आ इतना बोल्टेज यह खा जाएगा तो जितना बोल्टेज खाएगा वो इ में से रेजिस्टेंस सेल का आंतरिक प्रितिरोध इसमाल आर यहीं बोल्टेज ड्राप कर रहा है भी बराबर आई आर एक फार्मूला पढ़े है भी बराबर आई आर वाले फार्मूले से इतना बोल्ट जो है E को ये कम कर देता है तो हो जाता है E-IR अब जितना यहीं बचा यहीं हमें यहाँ पर मिलता इसलिए सुत्र बन गया कि भी बराबर हो गया E-IR तो इस तरह से आपने देखा यह कब है यह जब हम सेल से धारा ले रहे हैं अथवा इसे डिस्चार्ज कर रहे हैं सेल से धारा लेते समय अथवा डिस्चार्ज के समय यह फार्मूला है अगला जो आप इसमें टॉपिक देखे हैं जब हम इसे चार्ज करते हैं ऐसे आपका यह सेल है आपका यह सेल है और इसे आप चार्ज कर रहे हैं तो चार्ज करने के लिए हम लोग जो है इसमें यहां से DC स्रोध डालेंगे और DC स्रोध से इसमें पास्टिव को पास्टिव से और निगेटिव को निगेटिव से ऐसे जोडेंगे तो यहां पर जो इसका DC का बोल्टेज भी होगा उसका मान यहां पर E और प्लस IR चार्जिंग के समय जो इसमें धारा आएगी उसके योग के बराबर हो जाता है यानि भी बराबर दिया गया बोल्टेज भी चार्जिंग के समय तो यहां पर चार्जिंग के समय क्या हो हैं तो charging के समय हो जाएगा दिया गया charging voltage भी बराबर हो जाएगा capital E plus जितना ये voltage drop कर रहा है आंतरिक प्रतिरोद IR इन दोनों को जब बेटा जोड़ेंगे तब यहां से दिये गए voltage के या terminal voltage के बराबर हो जाता है तो इस तरह से देखिए एक बार जब हम discharge करते हैं तब तो भी कामान E से कम हो जाता है क्योंकि E में से इतना घट गया है लेकिन जब हम charge करते हैं तो हमारा terminal voltage ज्यादा होता है और प्रेरित विद्दुत बाहग बल सेल का कम होता है और इसमें IR जब जोड़ते हैं तब इसका योग जो है terminal voltage भी के बराबर होता है तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि क्या किसी सेल के प्लेटों के बीच विववानतर उसके विद्दुत बाहग बल से अधिक हो सकता है तो आप कहेंगे हाँ हो सकता है कब charging के समय देखे यह भी का मान अधिक है तो लिख लें हो सकता है charging के समय सेल को जब हम charge कर रहे हूँ तो charging के समय और सुत्र आपको मालूम हो गया कि charging के समय सुत्र क्या है तो है भी बराबर E plus I into small यह है फार्मूला charging के समय यह फार्मूला हो जाएगा और जब से धारा लेंगे तो आप उसे discharge करेंगे तब हो जाएगा भी बराबर E minus I गुड़े इसमाला अगले question पर चलते हैं क्या सेल का आंतरिक प्रतिरोध नियत रहता है तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध नियत नहीं रहता है जैसे जैसे हम लोग उसको use करते जाते हैं उसका प्रियोग करते जाते हैं वैसे वैसे आंतरिक प्रतिरोध बढ़ता रहता है तो आंसर हो गया आपका इसका आंसर हो गया प्रयोग करने के साथ साथ बढ़ता रहता है के साथ साथ आंतरिक प्रतिरोध बढ़ता रहता है अगला प्रस्ण है यदि किसी सेल का ये भी कई बाप प्रस्ण पूछा गया यदि किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध इसमाल आरोम है तो सेल से होकर इसमाल आई एमपियर की धारा प्रवाइत होने पर सेल में बिभव पतन यही है बिभव पतन भी बराबर सेल का आंतरिक प्रतिरोध कितना बोल्टेज खा रहा है तो आई गुडे आर खारा यहाँ पर कैप्टल आई न लिखकर इसमाल आई दिया है तो आंतरिक प्रतिरोध यह कारा कितना बिभव पतन कर रहा है तो पहला आंसर हो गया आपका पहला आंसर हो गया बिभव पतन आंतरिक प्रतिरोद द्वारा बिभव पतन जिसे कहेंगे voltage drop तो आप लोग जानते हैं यह लिखा भी बराबर आई या तो हो गया बिभव पतन बराबर हो जाएगा इस्माल आई यहां पर दिया तो इस्माल आई गुड़े इस्माल आर बोल्ड एक यह आंसर हो गया दूसरा सक्ति व्य दूसरा आंसर सक्ति व्य इस प्रतिरोद इस resistance के कारण यह जो आंतरिक सेल का आंतरिक प्रतिरोद इस्माल आर है यह वाला इस्माल आर यह कितना जो है सक्ति व्य करेगा तो यह उस्मा बना कर उड़ाएगा आप लोग जानते हैं प्रतिरोद में से जब भी कहीं हमारी supply या current गुजरती है या धारा गुजरती है तो i square r से उस्मा उत्पन होता है तो इस तरह से हो गया i square r watt अथवा जूल प्रति से केंड इतना जो है यह सक्ति व्य करेगा यह दोनों आंसर हो गया यहाँ पर r हम लोग इस्माल नहीं है तो हो जाएगा i square r watt अथवा जूल प्रति से केंड या इसी को watt कहेंगे अब हम लोग अगला question देखते है अगला किसी cell से प्राप्त अधिक्तम धारा का मान बताईए हम लोग का cell ऐसे है यह आपके electrode हो गए जब इन्हें हम लोग एक मोटे ताबे के तार से ऐसे साट करा दें तो हमें अधिक्तम धारा मिलेगी तब जो है कोई यहाँ पर प्रतिरोध r का मान सुन्य हो जाएगा r का मान कुछ नहीं रहेगा 0 हो जाएगा उस समय आप देखेंगे by प्रतिरोध capital r बराबर 0 हो जाएगा तो हमें cell से अधिक्तम धारा मिलेगी और तब केवल यहीं आंतरिक प्रतिरोध इसका इसमाल r काम करेगा क्योंकि cell का कुछ न कुछ आंतरिक प्रतिरोध इसमाल r रहेगा ही तो हम लोग लिखेंगे हम लोग आ लेड़ी जानते हैं अगर धारा इसमें से i ampere की जा रही है तो हो जाएगा अब हो जाएगा e बराबर i r v बराबर जैसे i r होता है वो इससे हो जाएगा e बराबर i good r इसलिए i बराबर i max बराबर हो गया maximum धारा वैगी बराबर हो जाएगा e बटे इसमाल r यहीं आंसर हो गया यहीं आपका आंसर हो गया कि maximum धारा का मान होगा maximum धारा का मान यह हो गया चुकि जब हम लोग cell को बाय प्रतिरोत आर कामान सुन्ने करने के लिए हम लोग क्या करें? केवल दोनों टर्मिनल को मोटे ताबे के तार से यह दी मोटे ताबे के तार का प्रतिरोत नगड़ हो जाएगा तो maximum धारा इसमें प्रवाईत होगी और तब maximum धारा जब प्रवाइत होगी तो ओम के नियम के अनुसार हो जाएगा जैसे V बराबर I R होता है तो इसे हो जाएगा E बराबर I गुड़े small r काम क्यों करेगा तो हो जाएगा इस तरह से maximum धारा कामान हो जाएगा E बटे small r mp यहीं आपका आंसर होगे अगला कोशन है जब बैटरी को चार्ज किया जाता है तो बैटरी के अंदर धारा किस प्लेट से किस प्लेट की और बाती है बटा तो ध्यान से देखें यह आपका cell है यह आपका electrode है और यह भी electrode है एक इसमें positive electrode है एक negative है बकिया electrolyte इसमें भरा हुआ ध्यान से समझ लेंगे तो फिर आपका concept clear हो जाएगा फिर चाये जैसे घुमार फिर आप question पूछा जाएगा तो उसका आप जबाब देने में सक्छम होगे तो यह cell है cell का यह positive electrode है और यह negative electrode है कर रहा है कि जब उसे हम charge करते हैं तो charge DC से ही करेंगे यहाँ से DC supply हम लोग देंगे और DC का यह सीरा लेाकर इसमें जोडेंगे और A सीरा लेाकर इसमें जोडेंगे और charging के समय धन को धन से जोडते हैं और रिंड को रिंड से जोडते हैं तो यहां से हम जो है टर्मिनल बोल्टेज, जो भी charging बोल्टेज देंगे और फिर तो अब आप देखेंगे कि जब हम लोग प्लस को प्लस से जोडते हैं और माइनस को माइनस से जोड़ का और हम लोग DC सप्लाई दवारा, से लिए आप बैटरी को अपने चार्ज करते हैं चाहे वो आपके मोबाइल की बैटरी क्यों नहों तो उसमें हम लोग DC सप्लाई देंगे तो अब क्या होगा कि जब धन से आपकी धारा आएगी तो वो धारा देखे धन प्लेट से अंदर जाएगी रिंड प्लेट की और ये ऐसे जाएगी धारा अमारी किधर से किधर की और बहेगी धन प्लेट से रिंड प्लेट की और ये धारा ऐसे जाएगी तो वहीं पूछ रहा है कि बैटरी के अंदर धारा किस प्लेट से किस प्लेट की और जाएगी तो धन प्लेट से, क्योंकि हमेशा धन से धारा का बाना माना जाता है, तो धन से धारा इलेक्ट्रोलाइट के अंदर रिंड प्लेट की और जाकर ऐसे सरकिट अपनी कूरी करती रहेगी, तो इसका जबाब हो गया, आंसर हो गया, सेल के अंदर धारा धन प्लेट से रिंड प्लेट की और बहेगी, रिंड प्लेट की और बहेगी, अगला कोशन है, सेल से बाय परिपत में अधिक्तम धारा होगी, ये प्रस्न आपके CPMT में पूछा है, तो सेल से बाय परिपत में अधिक्तम धारा होगी तो यहीं है आपने अभी पहला प्रस्म देखा अधिक्तम धारा का मान है सेल का विद्दुद बहागबल कैप्टल इबटे सेल का आंतरिक प्रतिरोध इसमाल आर है ये तब है जब बाय परिपत वाला प्रतिरोध कैप्टल आर सुनने है तो इसका जबाब यहीं हो गया कि जब जब बाय प्रतिरोध कैप्टल आर का मान सुनने हो अर्थाद कैप्टल आर बराबर जीरो ओने पर कैप्टल आर बराबर से पीम्टी में प्रस्न पूछा गया है तो सेल से बाय परिपत में अधिक्तम धारा होगी जब बाय परिपत का प्रतिरोध कैप्टल आर का मान सुनने होगा और वो अधिक्तम धारा का मान यह है अधिक्तम धारा होगी कैप्टल आर बटे इसमाल आर तब यहां का आर सुनने हो जाएगा आई गुडे कोस्ट में कैप्टल आर प्लस इसमाल आर चुकि इसमाल आर जीरो है इसलिए जो है केवल अब कैप्टल आर जीरो है इसलिए इसमाल आर इसार मुले में आयेगा तो अगर आप से पूस्ता है कि बाय परिपत में अधिक्तम धारा होगी तो आप कहेंगे जब बाय परिपत का प्रतिरोध कैप्टल आर का मान सुनने होगा और फिर पूस्ता है कि वो अधिक्तम धारा कितनी होगी तो वो अधिक्तम धारा होगी कैप्टल इबटे इसमाल आ अगला कुछ सने मेंटा 50 बोल्ट की एक बैटरी ये भी प्रस्न आपके CPMT में पूछा गया प्रस्न है ये भी आपके CPMT में पूछा गया प्रस्न है 50 बोल्ट की एक बैटरी दस बोल्ट के बाय प्रतिरोद के साथ जोड़ दी जाती है यदि परिपत में धारा 4.5 अंपियर हो तो बैटरी का आंतरिक प्रतिरोद क्या होगा ये पूछ रहा है तो हम लोग जानते हैं कि धारा आई बराबर होता है धारा आई बराबर ई बटे कैप्टल आर प्लस इसमाल आर इस फार्मूला आपको लिखाया गया जैसे आप पढ़ते हैं भी बराबर आई आर ओम के नियम से भी बराबर आई आर तो ऐसे हो गया अब सेल का विद्दुत बाहग बल ई बराबर आई गुडे आर अब आर कितना है बटा तो आर आप कहेंगे कि अगर यहां पर आप कोई आर जोड़े हैं तो यह आर और प्लस इसमाल आर तो कुल स्रेडी करम में हो गया कुल प्रतिरोध हो गया कैप्टल आर प्लस इसमाल आर इतना हो जाएगा अब यहीं से लिखेंगे अधा आई बराबर पक्छानतर करेंगे तो i बराबर हो जाएगा e के बटे capital R plus small r कोई फार्मूला ऐसे नहीं बन गया, ऐसे ही फार्मूला बन गया तो यहीं फार्मूला आप adopt करेंगे तो i का मान आपके प्रस्ण में दिया 4.5 तो यहां i के जगए पर रखेंगे 4.5 बराबर e का मान दिया 50 बोल्ट तो लिखेंगे 50 बटे, capital R का मान 10 ओम दिया है तो लिखेंगे capital R के जगए पर यह दिया बाय पर प्रतिरोध का मान यानि capital R का मान 10 दिया है तो यहां R के जगए पर 10 लिखेंगे और प्लस small r लिख देंगे इसी का मान गयात करना है यह होगे आप इसका इधर ले आएंगे तो गुड़ा हो जाएगा अगली लाइन में यह हो जाएगा या मैं लिख देता हूँ या इसको इधर ले आएंगे तो यह हो जाएगा 45 प्लस 4.5 इसमाला जब इसे इधर ले आएंगे तो इसका 10 से गुड़ा होगा मल्टिप्लाई करेंगे दसमलों हट जाएगा या 45 हो जाएगा आर से गुड़ा होगा तो 4.5 बराबर 50 हो जाएगा अगली लाइन में लिखेंगे 4.5 आर बराबर 50 माइनस 45 बराबर 5 इसलिए इसमाल आर बराबर लिखेंगे 5 के बटे 4.5 बराबर चाहे तो ऐसे कर सकते हैं 50 बटे 45 45 एककम 45 फिर 5 से फिर 50 हो जाएगा 45 एककम 45 यानि एक दसमलो एक दसमलो एक ओम आ गया इस तरह से यही हमारा आंसर हो गया आंतरिक प्रतिरोद हैं इसमाल आर ही आंतरिक प्रतिरोद है सेल का आंतरिक प्रतिरोद इसमाल आर बराबर आ गया 1.1 यह हो गया आम लोगों का आंसर अब हम लोग आगे चलते हैं हम लोग अगला कोस्चन देखते हैं दो प्रतिरोद आर वन वह आर टू जिन में दिया है आपके प्रस्ण में कि आर वन इस लेस देन आर टू आर वन सबसे कम है किस से आर टू से कह रहा है समानतर क्रम में जुड़े हैं तो तुल्य प्रतिरोद कैप्टल आर के लिए सत्य है यह सी पीमटी में आपके प्रस्ण पूछा है बहुत एजी प्रस्ण है आपको समांतर क्रम में ये पहले ही बताया जा चुका है कि समांतर क्रम में एक सो ओम का एक पचास ओम का और एक जो है दस्मलो एक ओम का प्रतिरोध अगर जुड़ा है तो उस परिपत का या परिडामी प्रतिरोध का मान या तुल्य प्रतिरोध का मान सबसे कम से कम जोड़े गए प्रतिरोध से भी कम हो जाता है तो अगर दस्मलो एक ओम का भी जोड़े हैं सो ओम का, पचास ओम का और पचीस ओम का फिर दस्मलो एक ओम का ये चारो प्रतिरोध यदि किसी परिपत में समांतर क्रम में लगे हैं तो इनके परिडामी प्रतिरोध कामान दसमलो एक उम वाले से भी कम आएगा आंसर या कम हो जाएगा तो ये बात आपको सबसे पहले ही लिखाई गई है समांतर सन्योजन में कि इन में जोड़े गए समांतर क्रम में जोड़े गए प्रतिरोधों में से जो सबसे कम प्रतिरोध होता है परिडामी प्रतिरोध का मान या उस परिपत के कुल प्रतिरोध का मान उस निम्तम प्रतिरोध वाले मान से भी कम हो जाता है तो इस तरह से आप देखेंगे कि R1 is less than R2 है और कर आएगी जुड़े हैं और तुल्य प्रतिरोध कैप्टल R परिणामी प्रतिरोध कैप्टल R जो होगा वह R1 से भी कम हो जाए क्योंकि R2 से R1 कम है और सबसे जो कम प्रतिरोध होगा उससे भी तुल्य प्रतिरोध R कामान कम हो जाएगा तो आपका कौन साइस में से भी कल्प सही है तो ये गलत है ये भी गलत है अब आप देख रहे हैं केवल r is less than r 1 सबसे कम प्रतिरोध हमारा यहाँ पर r 1 है और उससे भी कम परड़ामी capital r या तूल प्रतिरोध capital r हो जाएगा तो हमारा यह वाला विकल्ब सही है क्लियर हो गया अगला question यह भी आपका जो है cpmt में पूछा गया प्रस्ण है कि दो अ समान प्रतिरोध अ समान है एक माले जे की 10 ओम है एक 100 ओम है दो अ समान प्रतिरोध समानतर क्रम में जुड़े हैं तो कौन सी बात उनके लिए सकते हैं गलत है जब एक 10 ओम का एक 100 ओम का है समानतर क्रम में है तो दोनों में धारा विन्द विन्द बहेगी बड़े प्रतिरोध में धारा अधिक बहेगी नहीं बड़े प्रतिरोध में धारा कम बहेगी एक करा दोनों में बोल्टता पतन समान है यहीं आपका बिकल्ब सही है क्य प्रतेक एलिमेंट पर या प्रतेक आवयव पर आपका जो है बोल्टेज समान होता है हम लोगों के घरों में भी जो वाइरिंग होती है वो समानतर करम में ही होती है जालर स्रेंडी करम में जोड़ा जाता है तो आप अपने घर में देखते होंगे कि हर बल्ब को हर पंखे को बराबर समान बोल्टेज मिलता है जितना आपके घर में आ रहा है यदि 220 बोल्ट आ रहा है तो हर बल्ब को 220 बोल्ट मिलेगा हर पंखे को 220 बोल्ट मिलेगा और भी जो इंस्ट्रुमेंट आपके घर में लगे हैं सब को 220 बोल्ट 220 बोल्ट मिलेगा तो यानि जो है समानतर क में हर जगां बोल्टेज समान होता है अथ्वा बोल्टता पात समान होता है इस तरह से चाए वो 10 ohm का हो चाए 100 ohm का हो दोनों में बोल्टता पात या दोनों का बोल्टेज समान होगा उसी को कहेंगे बोल्टता पात समान होगा यह वाला विकल्प हम लोगों का सही है बहुत 30-30 ohm के हर भुजा में तीनों भुजा में एक प्रतिरोध लगा दिये गए 30-30 ohm के और उसे दो बोल्ड के से सप्लाई दी जा रही है तो इसमें परिपत में कए MPR की धारा कितने MPR की धारा प्रवाइत होगी ये question पूछ रहा है IIT में पूछा तो हम लोग देखेंगे धारा आई चलेगी तो धारा का भी भाजन हो जाएगा कुछ इस रास्ते से चलेगी और कुछ इस रास्ते से चलेगी जो इस रास्ते से चलेगी वहीं इस रास्ते से होते वे आगे अपना परिपत पुरा करेगी और जो इस रास्ते से आएगी वो इधर आगे चली जाएगी तो अब हम देखेंगे धारा का विभाजन हो रहा है इसके माने मतलब कि ये प्रतिरोध और ये वाले प्रतिरोध समांतर क्रम होगा क्योंकि जो धारा इधर आएगी वहीं इस रास्ते से जाएगी तो ये हो गया आपका स्रेडी क्रम स्रेडी क्रम में धारा ये कही बहती है तो ये दोनों प्रतिरोध हो गए स्रेडी क्रम में और फिर दोनों मिलकर इसके साथ हो गए समांतर क्रम में क्योंकि यहां धारा का भी भाजन हो रहा है जहां धारा का भी भाजन होता है वहाँ पर समांतर क्रम हो जाता है आपको बताया गया है कि समांतर क्रम में बोल्टेज सब जगां समान होता है बोल्टता सब जगां समान होती है धारा का भी भाजन होता है जब कि स्रेडिक्रम में voltage का भी भाजन हो जाता है और सब में धारा एक समान सब में धारा बहती है तो यह हमारा हो गया स्रेडिक्रम अब स्रेडिक्रम में 30 UOM और 30 UOM आपको औरलिया दो गया 30-30, 60 UOM हो गया और 60 हों इस 30 ओम के साथ समानतर करम में जुड़ा हुआ है तो हम लोग लिखेंगे कि समानतर करम में फार्मूला होता है 1 बटे R बराबर 1 बटे R1 प्लस 1 बटे R2 ऐसे होता है बराबर R1 का मान अगर मान ले 30-30 हों लिखते हैं 1 बटे 60 प्लस R2 आप कमान ले 30 हों है तो 1 बटा 30 ऐसे अगर इसे भी 2 से अगर हम यहां गुड़ा कर दें उपर नीचे तो यहीं बात हमारी अगली लैंग में हो जाएगी 1 बटे 60 प्लस 2 बटे 60 यहां उपर नीचे 2 से गुड़ा कर दें तो मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा तो इस तरह से गुड़ा कर दिया गया अब दोनों के हर बराबर हो गया तो 2 एक 3 बटे 60 यह हो गया है इस तरह से परिपत का कुल प्रतिरोध यह पूरे का प्रतिरोध आ गया आपका 20 ओम यह 30 ओम 30 ओम और इसको मिला कर ऐसे कुल प्रतिरोध हो गया 20 ओम अब कितने एंपियर की धारा यह 2 बोल्ट के सेल से जाएगी तो हम लोग लिखेंगे E बराबर IR अत्वाभी बराबर IR तो लिखेंगे E बराबर IR से E कामान आपका 2 बोल्ट है तो लिखेंगे यहाँ 2 बराबर I गुड़े R कामान 20 है 20 ओम है इसलिए आई बराबर लिखेंगे 2 बटे 20 यहाँ 20 से गुड़ा इधर लेया के 20 से भाग बराबर 1 बटा 10 MPR यही हम लोग का आंसर हो यही हो गया आपका आंसर 1 बटा 10 MPR की आई कामाना गया 1 बटा 10 MPR ये प्रस्ण आपके IIT में पूछा हुआ, बहुत केजी गोईंग है, अब हम लोग अगला कोश्चन देखते हैं, कोश्चन हम लोग का समान लंबाई के, ये सारे कोश्चन से PMT IIT में पूछे गए हैं, समान लंबाई के दो हिक्टर तार, पहले स्रेंडी क्रम में, बाद में स CPMT में पूछा है, क्रम में जोड़े जाते हैं, इन दोनों दसाओं में उत्पन उस्माओं का अनुपात क्या होगा, पूछ रहा है, तो पाले स्रेंडी क्रम में जोड़ रहा हैं, माली जे की दो हिटिंग एलिमेंट है, हिटर के एक आपका ये एलिमेंट है, और फिर एक आपका ये एलिमेंट है, ये आपका स्रेंडी क्रम बन गया, तो अगर इसका प्रतिरोध आर है, और इसका भी प्रतिरोध आर माल लिया जा, तो कुल प्रतिरोध हो जाएगा स्रेंडी क्रम में, ये स्रेंडी क्रम की बात हो रही है, पाले दिया स्रेंडी क्रम, पहले स्रेंडी क्रम में लगे हैं तो हम लोग पहले स्रेंडी क्रम की बात करते हैं तो कुल प्रतिरोध हो गया स्रेंडी क्रम में सीधे जोड़ देते हैं तो कुल प्रतिरोध हो गया कुल प्रतिरोध बराबर 2R ओम हो जाएगा और जब प्रतिरोद दो गुना हो जाएगा तो धारा इसमें आधी हो जाएगी यदि इसमें धारा आई एंपियर की इसमें बह रही है या आई एंपियर की इसमें बह रही है लेकिन अगर दोनों को स्रेंडी क्रम में जोड़ देंगे तो धारा आधी हो जाएगी माले जे वो ऐसे धारा आई एम्पियर की बाती तो अब धारा कामान हो जाएगा आई बटे दो एम्पियर प्रति रोद दो गुना तो धारा आधी अब देखेंगे तो यहां से पावर या दोनों दसाओं में उत्पन उश्मा का अनुपात क्या होगा तो स्रेणी क्रम में उश्मा बराबर होता है आई स्क्वार आर उश्मा का सुत्र है आई स्क्वार आर इसमें मान रख दें तो i जो है आधी हो गई है तो लिखेंगे i बटे 2 का बर्ग गुडे r r होया हमारा 2r, ऐसे लिख लेंगे, बराबर हो गया i square बटे 4, 2 का बर्ग 4 हो जाएगा, गुडे 2r, 2 से कड जाएगा, बराबर हो जाएगा i square r बटे 2, इतना आपका वाट या जूल प्रती सेकेंड, यह आ गया यह हो गया आपका स्रेंड इक्राम में, अब जब समानतर में अगर जोडते हैं तब क्या होगा दोनों प्रतिरोधों को समानतर क्रम में जोड़ेंगे, तब समानतर क्रम में आप जानते हैं कि हम लोग 1 by r से जोड़ेंगे, तो हो जाएगा, कुल प्रतिरोध हो जाएगा ऐसे हो जाएगा, एक बटे r, बराबर हम लोग जोड़ते हैं, एक बटे r1 प्लस एक बटे r2 से ऐसे जोड़ते हैं, तो इस तरह से, यह अगर प्रतिरोध मान लिजे कि r r दोनों के हैं, तो इस लिखेंगे, एक बटे r प्लस एक बटे r बराबर दो बटे r, ऐसे लिख लेंगे, अगर कुल प्रतिरोध r डैस है, या ऐसे मान लें, तो हो गया इतना अग इसको पलट देंगे, तो परिडामी प्रतिरोध, परिपत का परिडामी प्रतिरोध, इसको पलटेंगे, तो बराबर हो जाएगा, यह भी पलट जाएगा, हो जाएगा r बटे 2 ओम अब जब प्रतिरोध पहले से आधा हो जाएगा, समानतर क्रम में प्रतिरोध पहले से आधा हो जाएगा, तो धारा दो गुने हो जाएगी तब परिपत में धारा दो गुने बहेगी, पहले आई बहा रही थी, तो अब 2 आई बहेगी यदि किसी परिपत का प्रतिरोध आप दो गुना कर देंगे तो धारा आधी हो जाएगी और किसी परिपत का प्रतिरोध यदि आधा कर देंगे तो धारा दो गुनी हो जाएगी तो इस तरह से अब देख रहे हैं में अगर दोनों एलिमेंटों को जोड़ दिया जाता है इस फार्मूले से अगर जोड़ेंगे तो क्रतिरोध पलट जाएगा तो हो जाएगा आर बटे दोम यानि पहले से आधा हो गया पहले आरा रोम था अब हो गया आर बाई टू ओम और धारा तब हो जाएगी टू आई आई का बर्ग गुड़े आर आर है आर बटे दो समानतक्रम में कुल प्रतिरोध कामान इतना बराबर हो गया फोर आई स्क्वाइर गुड़े आर बटे दो बराबर तू आई स्क्वाइर आर इतना आ गया वाट या जूल प्रति सेकेंड अब इनका अनुपात पूछ रहा ह तो हम लोग लिखेंगे अनुपात, उश्मा का अनुपात, या उश्मा अनुपात, तो पाले दिया है स्रेंडी क्रम वाले का, तो हम लिखेंगे पाले स्रेंडी क्रम का, तो है स्रेंडी क्रम का i square r बटे 2, और बटे में अब समांतर क्रम का लिखेंगे, समांतर क्रम का है 2i square 2i square r और इसके बटे एक लिख सकते हैं अगली लाइंग में यह भिन पलटेगा तो बराबर हो जाएगा i square r बटे 2 गुड़े यह भिन पलट कर उपर चला जाएगा तो जाएगा 1 बटे 2i square r यह पलट जाएगा अब देखें यहाँ से यह cancel हो गया बराबर हो गया 1 बटे 2 दूना 4 बराबर हो गया उस्माओं का अनपात हो गया 1 अनपाते 4 यह आंसर हो गया उत्पन उस्माओं का अनपात 1 अनपाते 4 हो जाएगा स्रेणी क्रम में अगर 1 कैलोरी उस्मा उत्पन हो रही है तो समानतर क्रम में चार कैलोरी उसमा उतपन होगी या एक जूल उतपन हो रही है तो चार जूल समानतर क्रम में उतपन होगी अब हम लोग अगला question देखते हैं दो बल्व जिनके वाटेज क्रमस ये भी प्रस्न IIT में पूछा है आई आई टी में ये कोर्शन पूछा हुआ है क्रम सा 25 वाट वर 100 वाट के हैं तथा प्रतेक की अनुमत बोल्ट था 220 बोल्ट है यदि उन्हें 440 बोल्ट की सप्लाई के साथ स्रेंडी क्रम में जोड़ा जा या लगे हों तो कौन सा बल्क फ्यूज होगा तो मुझवाने जिस इसका वाटेज कम होता उसका प्रतिरोध जादा होता है हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं तो यहीं सबसे जादा बोल्टेज लेगा और यहीं 25 वाट वाला सबसे पहले फ्यूज होगा देखें यहां से दोनों बल्बों का हम लोग यह दि प्रतिरोध ग्याद करें तो एक हम लोग फार्मूला जानते हैं पावर पी बराबर होता है वी स्क्वाइर बाई आर बहुत सारे फार्मूले पावर पी बराबर वी स्क्वाइर बाई आर है पराबर वी आई भी है बराबर आई स्क्वाइर आर भी है तो हम लोग अभी यह वाला फार्मूला लेंगे त तो company ने कितने ohm का resistance इसमें लगा रखा कि वो दावा कर रही है कि ये बल्व हमारा 25 Watt का है और 100 Watt वाले में कितने ohm का प्रतिरोध उस बल्व में लगा रखा कि company दावा कर रही है कि ये बल्व हमारा 100 Watt का तो हम लोग रेजिस्टेंस ग्याद कर लें कि कमपनी ने कितने ओम का रेजिस्टेंस 25 वाट वाले में लगा रखा और 100 वाट वाले में कितने का लगा रखा प्रते कमपनी उतने रखेंगे तब है वो जो है आपका 100 वाट का बल बनेगा और ये 25 वाट का बल बनेगा तो पावर इसका 25 वाट दिया, फ़ले 25 वाट वाले का ही ग्याद करते हैं, ये इतने फार्मूला एडाप करते हैं, तो लिखेंगे, P के जगां पर 25 रखें, 25 बराबर V, V का मान हम लोगों के घरों में भी वैसे 220 बोल्ट ही रता, और प्रस्ण में भी दिया है, तो V स्क्वा का मान हो गया, 220 गुडे 220 बटे R, इस R को इधर ले आएंगे, तो हो जाएगा, अगली लाइन में, R बराबर 220 गुडे 220 बटे 25, यहां 25 आ जाएगा, यह हो जाएगा, 25 वाटे 200, फिर 25 वाटे 200, आठ दस्मलो आठ आ गया, आठ दस्मलो आठ में 220 से गुड़ा करेंगे, तो यहां से दस्मलो आठा दें, तो 88 हो जाएगा, 88 में 22 से गुड़ा करें, तो यह आएगा, 1936, 1936 ओम आएगा, तो हमें मालुम हो गया, कि 25 वाट वाले बल्व का, यह 25 वाट वाला बल्व का प्रतिरोध है 1936, और ऐसे 100 वाट वाले बल्व का प्रतिरोध अगर ग्याद करें, तो लिखेंगे, 100 वाट वाले बल्व का रेस्टेंस आर बराबर, 220, गुड़े 220, बटे 100, देख लें, जैसे यहाँ पर 25 बटे में आया था 25 वाट, वैसे वहाँ पर बटे में 100 वाट आ जाएगा, यह 00, इससे कट गया, यह हो गया, 222 हम, 484 हो, इतना आ गया, अब इनको स्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया, एक आपका यह बल्व, यानि यह प्रतिरो जोड़ा गया, और यह प्रतिरो स्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया, और सप्लाई दे दी गई, 440 बोल्ट से, इसको मिटा देते हैं, अब आप देखेंगे, कि स्रेणी क्रम में इनको जोड़ दिया, ऐसे स्रेणी क्रम में जोड़ दिया, यह आपका 25 वाट वाला है, जिसका प्रतिरोध जो है, 1936 ओम है, और फिर यह प्रतिरोध है, आपका 100 वाट वाले का, जिसका प्रतिरोध 484 ओम है, इनको आपने सप्लाई दे दिया, चार सो चालिस बोल्ट की, चार सो चालिस बोल्ट की आपने सप्लाई दे दिया, यहां से, अब देखिए, आपको मालूम है, कि जो भी इसमें स्रेणी क्रम में क्या है, जो भी धारा जाएगी, वो धारा आई सब में एक अही बैएगी, धारा सब में एक अही बैएगी, और आपको लिखाया गया है, कि बोल्टेज का बटवारा हो जाएगा, यहां बोल्टेज भी वन मालीजे, यहां बोल्टेज भी टू, तो स्रेणी क्रम में धारा सब में एक अही बाती है, बोल्टेज का विभाजन हो जाता है, और ऐसे ही तब हो जाएगा आपको लिखेंगे स्रेंडी क्रम में कि विशेस्ता लिखेंगे स्रेंडी क्रम में आपको लिखाया गया B1 अनुपाते V2 अनुपाते V3 बराबर होता है R1 अनुपाते R2 अनुपाते R3 ऐसे होता है और ऐसे ही पावर P1 अनुपाते P2 अनुपाते P3 बराबर होता है R1 अनुपाते R2 अनुपाते R3 के लिखाएगा है इन दोनों बातों से आप देख रहे हैं कि अब जिसका प्रतिरोध अधिक होगा वहीं बोल्टता भी अधिक लेगा और जिसका प्रतिरोध अधिक होगा उसी की पावर भी अधिक होगी तो यहाँ पर 25 वाट वाले का प्रतिरोध R सबसे ज़्यादा 1936 ओम है तो यहीं सबसे अधिक, 440 में से यहीं सबसे जादा voltage लेगा और इसी की power भी अधिक होगी, सबसे अधिक यहीं चमकेगा जो जादा voltage लेगा, जिसको जादा voltage मिलेगा, वहीं जादा प्रकास देगा तो यहां की अगर हम लोग जो है बोल्टेज की बात करें प्रकास की बात करें तो यहां का बोल्टेज भी बराबर आई आर से आप देखेंगे तो भी बराबर यहां का बोल्टेज भी बराबर हो जाएगा आई गुडे आर्वन यानि 1936 और ऐसे इसका बात करें तो इसके लिए हो जाएगा इसका भीटू बराबर हो जाएगा धारासब में एक ही बहेगी आई ही बहेगी तो आई गुडे इसका प्रतिरोद 484 हूँ ऐसे अब आप देख रहे हैं कि आई जो है दोनों में सेम है इसलिए कोई फरक नहीं पड़ता है आई को अगर निगलेक्ट कर दें तो बोल्टता जो है सीधे प्रतिरोद के समान अनपाती है वहीं लिखा आई है वी वन अनपाते वी टू अनपाते वी थ्री बराबर यह होगे आर अनपाते वी इस तरह से है आई से ही पावर पी बराबर भी आई होता है पावर पी बराबर भी आई चुकि आई जो है पावर पी बराबर भी आई है और इसमें या आई स्क्वाइर आर है कुछ भी ऐसे लिख सकते हैं आई स्क्वाइर आर भी है पावर पी बराबर तो छोड़ दिया जा, सब की धारा ये कई है, तो आप देखेंगे P समान अनपाते R स्रेडी क्रम में होता है, इसी लिखाए गया P1 अनपाते P2 अनपाते P3 बराबर R1 अनपाते R2 अनपाते R3 अब आपको दिखाई दे रहा है कि किसका बोल्टेज जादा है, कौन जादा बोल्टेज लेगा, तो जादा बोल्टेज जो है 1936 ओम लेगा, यानि 25 वाट वाला जादा बोल्टेज लेगा और V2 यानि 100 वाट वाले के बोल्टेज को आम लोग V2 माने हैं वो एक तरह से 484 ओम ले रहा है तो आप 484 बोल्ट ले रहा है तो आप कहेंगे कि सबसे पहले 25 वाट वाला ही फ्यूज होगा तो आपका आंसर हो गया 25 वाट इसी का बोल्टेज जादा यह देखें V इसी का ज्यादा जिसका ज्यादा बोल्टेज होगा वह ज्यादा प्रकास देगा और वह ज्यादा सबसे पहले दगेगा तो इस तरह से ये टोपिक हम लोगों की maximum कबर हो गई और हम लोग से अगले वीडियो में देखेंगे तब तक के लिए आप लोगों को धेर सारी सुप कामना है अच्छी सी आप लोग फुल वीडियो देखिए और साथ में एक अच्छी सी नोट चैप्टर वाइज बनाते जाए और धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपके सारे सिलिबस आपके UP, PCL वगरा के एकजाम से बिद्दुद पादन निगम वाले एकजाम से पहले समाप्त हो जाएंगे आप लोग गवड़ाए एकदम नहीं अभी हो सकता UP, PCL के एकजाम की फार्म जो अभी आया है भरने की उसकी भी डेट कुछ दिन बढ़ जा और उसकी डेट बढ़ेगी तो आपके परिच्छा की भी डेट बढ़ेगी अभी करोना का माहौल चल रहा है संभावित ये डेट है और वो भी आपकी जो है कम्प्यूटर बेस परिच्छा होनी है तो इतना आसान नहीं है कि कम्प्यूटर बेस परिच्छा उसको मैनेज करने में टाइम लगता है अभी आप लोग कल देखे होंगे कि रेल्वे भी जो परिच्छा NTPC का कराने जा रह अभी संभावित डेट बढ़ेगी आप लोग जम के एक एक चैप्टर की बाफुवी तयारी करिए एक एक पॉइंट उसको ध्यान से देखिए अच्छी नोट्स बनाएए घबराने कहीं ज़वरत नहीं है धेर सारी सुब कामनाओं के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त ह ता?